नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आज के Current Affairs के सेशन में। आज के Current Affairs के सेशन में हम इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही यूजफुल रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। प्रधानमंत्री ने रिसेंटली काफी लोगों को भारत रत्न देने की घोषणाएं की हैं, तो निम्नलिखित में से किसे भारत रत्न देने की घोषणा नहीं की गई है? तो चौधरी चरण सिंह, पीवी नरसिम्हा राव और डॉक्टर स्वामीनाथन को ये जो भारत रत्न है ये देने की घोषणा की गई है, पर डॉक्टर मनमोहन सिंह को इसमें शामिल नहीं किया गया है। तो करेक्ट आंसर है डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो देखिए आर्टिकल में M S Swaminathan, former PM Chaudhary Charan Singh और पीवी नरसिम्हा राव को India's highest civilian award Bharat Ratna दिया जाएगा, इसकी घोषणा की थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। ये हैं नरसिम्हा राव, ये हैं चौधरी चरण सिंह और ये हैं एम एस स्वामीनाथन। चलिए इनके बारे में डिटेल से जानते हैं कि इन्होंने अपने कार्यकाल में क्या ऐसे कार्य किए थे जो इनको भारत रत्न से नवाजा जा रहा है। देखिए, केंद्र सरकार ने इनको मरण, जो एम एस स्वामीनाथन, चौधरी चरण सिंह और नरसिम्हा राव, इन तीनों की ही फिलहाल इन तीनों का ही देहांत हो चुका है। इनको मरणोपरांत ये भारत रत्न दिए जाने की घोषणा की गई है। चौधरी चरण सिंह देश के पांचवें और नरसिम्हा राव नौवें प्रधानमंत्री थे। वहीं कृषि वैज्ञानिक स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक कहा जाता है भारत के। ठीक है, बात करें कि दुनिया में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है, तो वो है नॉर्मन बोरलॉग। नॉर्मन बोरलॉग जो है उनको दुनिया में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है और भारत में हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है, कहा जाता है। 2014 में सत्ता संभालने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार ने यह दसवां दिया गया, यह दसवां भारत रत्न है, मतलब तक दस लोगों को ये भारत रत्न भारत रत्न से नवाजा जा चुका है। इससे पहले तीन फरवरी को भाजपा के नेता लाल कृष्ण आडवाणी और तेईस जनवरी को बिहार के पूर्व सीएम कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत भारत रत्न देने का ऐलान किया जा चुका है। तो इस साल पांच लोगों को नामों की घोषणा की गई है। देखिए, इनके अलावा मोदी जी के कार्यकाल में मदन मोहन मालवीय, अटल बिहारी वाजपेयी, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख को यह सम्मान दिया गया है। पांच लोग तो टोटल ये हैं और पांच लोग ये हैं जिनको इस बार ऐलान दिया ऐलान किया गया है। तो टोटल दस लोगों को अब तक नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा भारत रत्न देने की घोषणाएं हो चुकी हैं, मतलब भारत रत्न दिया गया है। इस सम्मान को हासिल करने वालों में अब तक कुल तिरपन लोग शामिल हो चुके हैं। इन इन नामों की घोषणा के बाद भी घोषणा होने के बाद देश में तिरपन लोगों को अब भारत रत्न भारत रत्न की लिस्ट में आ गए हैं।
देखिए, बात करें चौधरी चरण सिंह जी के बारे में तो 23 दिसंबर 1902 को इनका जन्म हुआ था और 29 मई 1987 को इनकी डेथ हुई थी। इनका जन्म 1902 में उत्तर प्रदेश के मेरठ ज़िले के किसान परिवार में हुआ था। उन्होंने 1923 में ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन किया। आगरा यूनिवर्सिटी से उन्होंने लॉ की पढ़ाई पूरी की। 1928 में वकालत शुरू कर दी थी। 1930 में गांधी जी के सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल हुए और हिंडन नदी में नमक बनाया था। तीन अप्रैल 1967 से 17 अप्रैल 1968 तक उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। दोबारा 17 फरवरी 1970 में मुख्यमंत्री बने। 1979 में वित्त मंत्री और उप प्रधानमंत्री रहे। इस दौरान राष्ट्रीय कृषि व ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड, जिसे हम नाबार्ड बैंक के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना की थी। उन्होंने जनता दल की स्थापना की। इसी जनता दल से बाद में बीजू जनता दल, राष्ट्रीय जनता दल, जनता दल, जनता दल सेकुलर और उनके बेटे अजीत सिंह की पार्टी राष्ट्रीय लोक दल बने थे। 28 जुलाई 1979 से 17 जनवरी 1980 तक वे देश के प्रधानमंत्री रहे। हालाँकि इस दौरान वे कभी भी संसद नहीं गए थे। चौधरी चरण सिंह अच्छे राइटर थे और अंग्रेज़ी पर उनकी अच्छी पकड़ थी। उन्होंने एबोलिशन ऑफ़ जमींदारी, लीजेंड प्रोप्राइटरशिप और India's poverty and its solutions किताबें भी लिखी थी। 29 मई 1987 को उनका निधन हो गया था। नेक्स्ट है पीवी नरसिम्हा राव। इनका जन्म 28 जून 1921 को करीमनगर में हुआ था। उन्होंने हैदराबाद की उस्मानिया यूनिवर्सिटी, मुंबई यूनिवर्सिटी और नागपुर विश्वविद्यालय से अपनी पढ़ाई की। आंध्र प्रदेश उन्होंने अपना राजनीतिक करियर शुरू किया। 1957 से 1977 तक आंध्र प्रदेश विधानसभा के सदस्य रहे। आंध्र प्रदेश सरकार में 1962 से 64 तक कानून एवं सूचना मंत्री रहे, फिर कानून मंत्री रहे और फिर स्वास्थ्य एवं चिकित्सा मंत्री रहे और फिर शिक्षा मंत्री रहे। इसके बाद 1971 से 1973 तक आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे थे। 1977 से 84 तक लोकसभा के सदस्य रहे। दिसंबर 1984 में रामटेक से आठवीं लोकसभा के लिए चुने गए थे। 14 जनवरी 1980 से 18 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी तक विदेश मंत्री, फिर गृह मंत्री और फिर रक्षा मंत्री। इसके बाद उन्होंने मानव संसाधन विकास मंत्री का कार्यभार संभाला। फिर 20 जून 1991 से 16 मई 1996 तक वह देश के नौवे प्रधानमंत्री रहे कांग्रेस की मदद से। ठीक है, नरसिम्हा राव के दौर में ही वित्त मंत्री मनमोहन सिंह अर्थव्यवस्था में उदारीकरण लेके आए थे, यानी प्राइवेटाइजेशन लेके आए थे। नरसिम्हा राव इतनी भाषाएँ जानते थे। तेईस दिसंबर दिसंबर 2004 को उनका निधन हो गया था, जिस समय कांग्रेस का, कांग्रेस की सरकार थी। नेक्स्ट है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, जो कि कृषि वैज्ञानिक है, हरित क्रांति के जनक।
सात अगस्त 1925 को इनका जन्म तमिलनाडु में हुआ था। इनका आनुवंशिक वैज्ञानिक थे जिन्हें भारत की हरित क्रांति के जनक कहा जाता है। हरित क्रांति कार्यक्रम यानी ग्रीन रिवॉल्यूशन के तहत ज़्यादा उपज देने वाले गेहूँ और चावल के बीज खेतों में लगाए गए थे। इस क्रांति ने भारत को दुनिया में खाद्यान्न की कमी वाले देश से उबारकर आत्मनिर्भर बना दिया था। उन्हें 1971 में सामुदायिक नेतृत्व के लिए मैग्सेसे पुरस्कार 1986 में अल्बर्ट आइंस्टाइन वर्ल्ड साइंस पुरस्कार 1987 में पहला विश्व खाद्य पुरस्कार जो कि वर्ल्ड फ़ूड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा दिया जाता है 1989 में यूनेस्को गांधी स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया। फिर डॉक्टर स्वामीनाथन को 1967 में भारत में पद्मश्री 1972 में पद्म भूषण और 1989 में पद्म विभूषण, यानी इनको तीनों पद्म अवार्ड्स मिल चुके हैं। अब भारत रत्न बाकी था जो कि इनकी डेथ हो गई थी 28 सितंबर 2023 को, और अब इनको मरणोपरांत यानी पोस्थुमसली ये अवार्ड भारत रत्न से सम्मानित किया जा रहा है। चलिए भारत रत्न के बारे में जानते हैं कि इसका इतना महत्व क्या है। भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, जो कला, साहित्य और विज्ञान के क्षेत्र में सेवा के लिए दिया जाता है। भारत रत्न के तौर पर एक ताम्र पदक दिया जाता है। पीपल के पत्ते के आकार के ताम्र पदक पर प्लेटिनम का चमकता सूर्य बना होता है, जिसके नीचे चांदी से भारत भारत रत्न लिखा रहता है। भारत रत्न पुरस्कार देने की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। अब तक अब तिरपन लोग हो गए हैं, पहले 48 थे, अब पाँच लोगों की इस वर्ष घोषणा हुई है, तो टोटल 53 हस्तियों को यह सम्मान दिया गया है। सबसे पहले सी राजगोपालाचारी, सी वी रमन और एस राधाकृष्णन को पुरस्कृत किया गया था। खिलाड़ियों में सिर्फ़ अब तक सचिन तेंदुलकर को दिया गया है, 2014 में दिया गया था। विदेशी मूल के तीन लोगों को भी यह सम्मान दिया जा चुका है, मदर टेरेसा, खान अब्दुल गफ्फार खान और नेल्सन मंडेला। 8 अगस्त 2019 को पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न दिया गया था। अब तक पाँच राष्ट्रपतियों को यह पुरस्कार दिया जा चुका है। सुभाष चंद्र बोस को मरणोपरांत भारत रत्न देने का ऐलान हुआ था, लेकिन परिजन ने विरोध किया कि जब मृत्यु स्पष्ट नहीं तो मरणोपरांत पुरस्कार क्यों। इसके बाद फैसला वापस लिया गया। मौलाना अब्दुल कलाम, नानाजी देशमुख और ये पंद्रह लोग हैं अब तक जिनको मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया जा रहा है, जिनमें तीन इस साल के भी, तीन और कर्पूरी ठाकुर, ये चार लोग इस साल के भी शामिल हैं। टोटल पंद्रह लोगों को मरणोपरांत दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएमएफ ने किस देश को कर्ज में डूबने की हाई रिस्क की चेतावनी दी है? तो ये है मालदीव्स। ओके, म्यांमार में ऑलरेडी मिलिट्री कूप है, बांग्लादेश में बांग्लादेश में शेख हसीना की सरकार है और नेपाल में भी अच्छे से सरकार चल रही है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का ये आर्टिकल देखिए जिसमें मालदीव्स को हाई रिस्क वार्निंग दी गई है। आईएमएफ का स्टाफ जो है वो मालदीव्स गया था, वहाँ की जो पॉलिसीज़ हैं, वहाँ पे जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं और वहाँ के फाइनेंस को चेक करने के लिए आईएमएफ का स्टाफ मालदीव्स गया था। वहाँ से जाने के बाद मालदीव्स के ऊपर एक रिपोर्ट पेश की गई जिसमें कहा गया कि जो मालदीव्स है फिस्कल डेफिसिट में है और पब्लिक डेट इस पे बहुत ज्यादा हो गया है। Maldives remains at high risk of external and overall debt distress, यानी एक्सटर्नल यानी कि इसके पास बाहरी कर्ज बहुत ज्यादा हो गया है। इस चीज की वार्निंग आईएमएफ द्वारा मालदीव्स के लिए की गई है। Deficit in 2024 is projected to remain large, albeit gradually narrowing over the medium term. The Maldives is highly vulnerable to climate change risk. इस पे क्लाइमेट चेंज का सबसे ज्यादा फर्क मालदीव्स पे पड़ता है। उम्मीद है कि अगले 60-70 सालों में मालदीव्स ना दुनिया से गायब हो जाएगा। With potentially severe economic cost due to floods and rising sea level की वजह से, क्योंकि सी लेवल बढ़ रहा है क्लाइमेट चेंज के कारण, तो मालदीव्स की जो जमीनें हैं वो डूब जाएंगी। तो आईएमएफ की आईएमएफ ने इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने यह रिपोर्ट जारी की है कि मालदीव्स पे बहुत ज्यादा कर्ज बढ़ रहा है और यह देश बिल्कुल श्रीलंका, जैसे कि श्रीलंका और पाकिस्तान में हालात हो रखे हैं वैसे हालात मालदीव्स में होने वाले हैं, ऐसा आईएमएफ की रिपोर्ट में कहा गया है। तो चलिए इसके बारे में हम डिटेल से जानते हैं। देखिए ये है फिलहाल जो लेटेस्ट सरकार बनी है मोहम्मद मुइजू। मोहम्मद मुइजू ये मालदीव्स के प्रेसिडेंट हैं, मालदीव्स के प्रेसिडेंट हैं जो कि हाल ही में पिछले 2023 के लास्ट मंथ्स में बने थे मोहम्मद मुइजू मालदीव्स के राष्ट्रपति। ये है आईएमएफ का लोगो, आईएमएफ वांट्स मालदीव्स। देखिए इसमें और क्या कहा गया है, IMF warns Maldives of high debt distress risk amid growing reliance on China. ये जो मालदीव्स के जो नए राष्ट्रपति हैं मोहम्मद मुइजू, ये प्रो चाइना माने जाते हैं। इन पर अर्जेंट पॉलिसी, इनको अर्जेंट पॉलिसीज एडजस्टमेंट करने के लिए चेतावनी दी गई है। देखिए ये मुख्य ये प्रेसिडेंट बने थे, ठीक है। जब भी मालदीव्स का कोई नया प्रेसिडेंट बनता है तो वो सबसे पहले इंडिया के दौरे पे आता है और ये पहले ऐसे मालदीव्स के प्रेसिडेंट हैं जो इंडिया को हटाकर चाइना के दौरे पर गए थे। तो ये सबसे बड़ा रिस्क है और ये चाइना जाकर इन्होंने इतना ज्यादा कर्ज लिया है जिसपे आईएमएफ ने वार्निंग जारी की है कि आप लोग डेट में फंस जाओगे। देखिए चाइना से जो फंडिंग लेता है उसके लिए उसके लिए आईएमएफ भी वार्निंग देता है। देखिए सबसे पहले ये प्रेसिडेंट बने तो ये चाइना गए थे और ये चाइना के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हैं। इन्होंने बहुत ज्यादा कर्ज इनको दे दिया, बीआरआई बीआरआई प्रोजेक्ट्स में भी जोड़ दिया। आपको पता है कि मालदीव्स इंडियन ओशन में है तो ये भारत के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। तो चाइना के चाइना को एक अच्छी जगह मिल गई है भारत को घेरने के लिए। आगे देखिए मालदीव की चीन के साथ करीबी बढ़ती जा रही है। जैसा कि जब से ये नए राष्ट्रपति हैं तब से देखा जा रहा है कि मालदीव्स के जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने इंडिया से अपने इंडिया के 80 सैनिक मालदीव्स में मौजूद हैं जिनको यहाँ से हटाने के लिए कहा है। पूरी दुनिया को दिख रहा है कि मालदीव कर्ज के जाल में फंसने वाला है, जैसे कि पाकिस्तान और श्रीलंका फंसे हुए हैं। अब इसे लेकर आईएमएफ ने चेतावनी दी है। आईएमएफ ने यह भी कहा है कि मालदीव का कर्ज उच्च जोखिम पर है। मालदीव में राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू के सत्ता में आने के बाद से ही देश चीन के ये चीन के करीब होने लगा है। चीन से मालदीव ने भारी उधार लिया हुआ है। पूरी दुनिया ये देख सकती है कि चीन के साथ दोस्ती से मालदीव का वही हाल होगा जो कुछ दिनों पहले श्रीलंका में जैसे हालात हुए थे। लोग, लोगों ने कितनी आगजनी की थी श्रीलंका में और कैसे राष्ट्रपति हाउस में घुस गए थे और दंगे फसाद किए थे। पर्यटन को देखते हुए मालदीव नए होटल और हवाई अड्डों का विकास करना चाहता है। आईएमएफ ने कहा है कि भविष्य जो है मालदीव्स का वो अनिश्चित है और आर्थिक जोखिम लगातार बढ़ा हुआ है। राष्ट्रपति मुइजू के गुरु हैं जो कि पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन हैं, वो 2018 तक मालदीव की सत्ता में रहे थे। उसके बाद जो है वो 2018 तक इनके गुरु थे। उसके बाद जो राष्ट्रपति बने थे 2023 तक वो थे प्रो इंडिया वाले, जिन, जिन्होंने कर्ज कम करने की कोशिश की थी और भारत ने उनको कर्ज कम करने के लिए बहुत मदद की थी। 2023 के बाद से ये फिर से ये, ये वाली पार्टी आई है जो कि प्रो चाइना है। इसने वापस से भारी भरकम कर्ज लिया है निर्माण डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए चीन से। वर्ल्ड बैंक ने मालदीव के वित्त मंत्रालय का हवाला देते हुए एक जानकारी दी दी थी कि 2021 में जो मालदीव पे टोटल डेट है उसका 42 परसेंट, फोर्टी टू परसेंट जो है वो चीन का है। तो सोचिए कि 42 परसेंट लगभग आधा समझ लीजिए कि चीन ने कर्ज दे, दे रखा है। Maldives economy in trouble. Muizzu जो है प्रेसिडेंट मालदीव्स के, उन्होंने 6 फरवरी 2024 को ये कहा है कि मालदीव्स की इकोनॉमी खतरे में है, ट्रबल में है, तो हम नए डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो है वो लॉन्च नहीं कर सकते, हम नए डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स विकास कार्य शुरू नहीं कर सकते क्योंकि हम पर कर्ज बहुत ज्यादा है और हमारी इकोनॉमी खतरे में है, ये उन्होंने कहा है। मालदीव्स और भारत के बीच जो रिश्ते हैं वो थोड़े कमजोर हो गए हैं क्योंकि ये जो प्रेसिडेंट है मालदीव्स के मुइजू, इन्होंने जब प्रचार कर रहे थे अपने चुनाव के उस टाइम इन्होंने लोगो स्टार्ट किया था इंडिया आउट कैंपेन। इसका मतलब है कि भारत के जो सैनिक हैं जो मालदीव्स में मालदीव्स की सेना की मदद करने के लिए भेजे हुए हैं, वो इन, उनको हटाने के लिए इन्होंने ये कैंपेन चलाया था, इंडिया आउट कैंपेन। इंडिया के 80 सैनिक मालदीव्स में मौजूद हैं जिनकी, जिनको रिप्लेस करने के लिए, जिनको हटाने के लिए मालदीव्स के ये जो राष्ट्रपति हैं इन्होंने कहा है। अब इन जो मालदीव्स में भारत के सैनिक हैं उनके जगह पे जो टेक्निकल सपोर्ट वाले जो आर्मी में हैं उनको भेजा जाएगा और जो सैनिक हैं उनको वहां से मार्च और मई के मंथ में वापस बुला लिया जाएगा। ऐसा अग्रीमेंट या फिर ऐसी बातचीत मालदीव्स और भारत के ऑफिशियल्स के बीच कंफर्म हो चुकी है। तो ये कंफर्म हो गया है कि आर्मी की जगह पे टेक्निकल पर्सोनल वाले लोग वहां पे भेजे जाएंगे जो कि जो हमारे द्वारा मालदीव्स को कुछ हेलीकॉप्टर्स और एयरक्राफ्ट दिए हुए हैं उनकी देखरेख करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको सारा मामला समझ में आया होगा। आईएमएफ की वार्निंग और भारत और मालदीव्स के रिश्तों के बारे में भी थोड़ी अंडरस्टैंडिंग बनी होगी।
बात करें आईएमएफ की, तो आईएमएफ में फिलहाल जो है वो 190 मेंबर कंट्रीज हैं पूरी दुनिया में से। आईएमएफ आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 27 दिसंबर 1945 को हुई थी। एक कॉन्फ्रेंस थी ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस, जिसमें इस आईएमएफ के बनाने की घोषणा की गई थी। आईएमएफ की एमडी है फिलहाल क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। तो ये आईएमएफ के बारे में इंपॉर्टेंट चीजें जो हर Exam में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव आदि महोत्सव 2024 का उद्घाटन किसने किया है? तो हमारे राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, जिनके द्वारा President Draupadi Murmu inaugurated the Adi Mahotsav 2024 at Major Dhyan Chand National Stadium in New Delhi. The president also said that today when the whole world is trying to solve the problem of global warming and climate change, the lifestyle of the tribal community becomes even more exemplary. तो इन्होंने ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में बात की है, क्योंकि जो हमारी राष्ट्रपति हैं वो भी ट्राइबल कम्युनिटी से आती हैं, तो बेसिकली इस महोत्सव का आयोजन भी उन्होंने ही किया है। Major Dhyanchand national stadium Delhi में इसका उद्घाटन किया है। 18 कब किया है? 10 फरवरी को किया है और 18 फरवरी तक चलेगा। 18 फरवरी तक ये बात महोत्सव चलेगा। जनजातीय कार्य मंत्रालय के तत्वाधान में ट्राइफेड, ट्राइफेड एक संस्था है ट्राइबल ट्राइबल मिनिस्ट्री के अंतर्गत, जो हर साल राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव आदि महोत्सव का आयोजन करता है। यह आदिवासी संस्कृति, वाणिज्य, शिल्प और पारंपरिक कला की भावना का दर्शाता है। महोत्सव में 300 से अधिक स्टॉल्स लगाए जाते हैं। इसमें कला प्रकार, प्राकृतिक उत्पाद, हस्तशिल्प और स्वादिष्ट जनजातीय व्यंजनों का प्रदर्शन किया जाता है। इसमें ट्राइफेड इस प्रोग्राम को, इस महोत्सव को ऑर्गेनाइज कर रहा है। तो ट्राइफेड के बारे में ये है कि नेशनल लेवल कोऑपरेटिव बॉडी है ये, जिसकी स्थापना अगस्त 1987 में हुई थी। Tribal cooperative marketing development federation of India, multi state cooperative societies act 1984 के द्वारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो 17 फरवरी को उपग्रह इनसेट 3DS लॉन्च करेगा, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है अंतरिक्ष से बेहतर मौसम की जानकारी एकत्रित करना, इसका उद्देश्य है। ISRO to launch weather satellite INSAT 3DS on 17 February को ये लॉन्च किया जाएगा, ताकि हम अपना weather forecasting and disaster warning capabilities को इंप्रूव कर सकें, ताकि कोई भी डिजास्टर आने से पहले हम सचेत हो जाएं और देश को वार्निंग दे सकें। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो 17 फरवरी को यह लॉन्च करेगा। इसका मिशन को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा से लॉन्च किया जाएगा। इस उपग्रह को जीएसएलवी एफ फोर्टीन द्वारा लॉन्च किया जाएगा। इनसेट थ्री डी एस उपग्रह तीसरी पीढ़ी के मौसम संबंधी उपग्रह को भूस्थैतिक कक्षा में स्थापित करने का अनुवर्ती मिशन है। यह पूरी तरह से पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय यानी कि अर्थ साइंस मिनिस्ट्री द्वारा वित्त पोषित है, जिसके मिनिस्टर हैं जितेंद्र सिंह, फिलहाल इसके मिनिस्टर हैं। ठीक है, नेक्स्ट है।
इसके लाभ क्या होंगे? तो इसके ज़रिए हम मौसम से जुड़ी हर छोटी से छोटी जानकारी हासिल कर सकेंगे। सैटेलाइट की मदद से ये मौसम का बेहतर पूर्वानुमान मिलेगा और आपदा की चेतावनी में भी मदद मिलेगी। इसके ज़रिए आपदा की चेतावनी के लिए ज़मीन और समुद्र की सतहों का पर नज़र रखी जा सकती है। इसका उद्देश्य है पृथ्वी की सतह की निगरानी करना, मौसम घटनाओं के बारे में जानकारी प्रदान करना, महासागर उसके पर्यावरण का अवलोकन करना, डेटा संग्रहण प्रदान करना और विभिन्न मौसम संबंधी जो जानकारी प्रदान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PM Modi will attend the World Government Summit 2024, यानी PM Modi World Government Summit 2024 में शामिल होंगे। यह समिट कहां पर आयोजित की जाएगी? तो यह समिट यूएई में आयोजित की जाएगी। 13 फरवरी से 14 फरवरी 2024 को यूएई में कौन सी summit? Government world government summit आयोजित की जाएगी। इसमें मोदी जी शामिल होंगे। यह जो है सेवंथ विजिट है यूएई की सिंस 2015 से। 2015 से जब से मुख्यमंत्री बने हैं ये सात बार यूएई जा चुके हैं। और एट his invitation ये जाएंगे वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 में, दुबई में होस्ट होगी ये, अबू धाबी में। और ये 14 फरवरी, 13 से 14 फरवरी को ये समिट होगी और 14 फरवरी को ये यूएई में फर्स्ट हिंदू टेम्पल जो अबू धाबी में बना है बाप्स मंदिर, उसका इनॉग्रेशन करेंगे इसी के साथ ही। और also address Indian community in the UAE at an event in Zayed Sports City in Abu Dhabi में ये इंडियन कम्युनिटी से भी मिलेंगे। तो ये यूएई यहाँ पे है, मिडल ईस्ट की कंट्री है यूएई, जिसकी कैपिटल है अबू धाबी और सबसे बड़ी सिटी है यहाँ की दुबई। पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान के थ्रू ये यहाँ से इंडिया से कनेक्ट होता है अरेबियन सी से। इसके बारे में डिटेल्स देखिए। 12 से 14 फरवरी तक आयोजित होगा। शिखर सम्मेलन को संबोधित भी करेंगे 14 फरवरी को। 14 फरवरी को ही मंदिर का उद्घाटन करेंगे जो कि मिडल ईस्ट का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट का यह ग्यारहवां संस्करण है। भारत, तुर्की और कतर को इस शिखर सम्मेलन में अतिथि देश यानी चीफ गेस्ट घोषित किया गया है। विश्व सरकार शिखर सम्मेलन, इसका थीम है भविष्य के सरकारों को आकार देना, जिसका मतलब है शेपिंग फ्यूचर गवर्नमेंट्स तय किया गया है इसका थीम। इसमें विभिन्न देशों से सरकारें, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, थॉट लीडर और वैश्विक स्तर के नेताओं के साथ वार्ता आयोजित की जाएगी। इसमें 25 से अधिक हेड ऑफ द गवर्नमेंट और राष्ट्रीय अध्यक्ष शामिल होंगे, यानी कि 25 से अधिक देशों के प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति इसमें शामिल होंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे। इंपॉर्टेंट भी हैं ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स के लिए और बहुत ही यूजफुल सेशन है, तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।